बचाओ बचाओ, क्या हुआ? अरे मुझे डर लग रहा है। डर? किस चीज़ का डर? मुझे बहुत डर लग रहा है। क्या तुम्हें जानवरों से डर है? नहीं नहीं, ये लोग मुझे खींच के ले जा रहे हैं। क्या तुम्हें चलने से डर लग रहा है? हाँ हाँ, बस ऐसा ही कुछ। हेलो, welcome दोस्तों, welcome to my YouTube channel gymnastic wali। दोस्तों, आप लोगों ने फोबिया यानी डर बहुत सुना होगा। किसी को हाइड्रोफोबिया होता है, किसी को क्लेस्ट्रोफोबिया यानी पानी से डर, किसी कंजेस्टेड बिल्डिंग से डर। बट आज जिस फोबिया के बारे में हम बात कर रहे हैं शायद ही आपने सुना होगा, उसका नाम है किन्सियोफोबिया। किन्सियोफोबिया? हाँ हाँ, चलिए इसके बारे में डिस्कस करते हैं कि ये होता क्या है। हाँ दोस्तों, किन्सियोफोबिया ये होता है fear of movement. When an athlete afraid of re-injury, such fear leads to avoidance and escape behaviours that negatively impact sports performance. कहने का मतलब है जब कोई एथलीट किसी पर्टिकुलर मूवमेंट से डरने लग जाए कि मुझे ऐसा करते ही दोबारा इंजरी हो सकती है, दोबारा चोट लग सकती है, वही है फियर ऑफ मूवमेंट, किन्सियोफोबिया। इसका एग्जाम्पल मैं बताती हूँ। अगर मैंने लॉन्ग जंप किया और उस जंप को करते ही मुझे कोई इंजरी होगी, जब मैं वो मूवमेंट दोबारा करने की कोशिश करूँगी, यानी जब मैं दोबारा लॉन्ग जंप की ट्राई करूँगी तो मुझे थोड़ा सा डर लगेगा कि वैसी ही इंजरी मुझे दोबारा ना हो जाए। यही है किन्सियोफोबिया यानी फियर ऑफ मूवमेंट। इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। Kinesiophobia was first defined by Corey et al in 1990 as an excessive, irrational and debilitating fear of physical movement and activity. This may result from a feeling of vulnerability to painful injury or re-injury. Debilitating का मतलब है कमज़ोर कर देना। इरेशनल का मतलब है not based on reason और लॉजिक, यानी कि किसी रीज़न पर या लॉजिक पर आधारित नहीं है, बिना किसी कारण के ही आपको डर लगना। वल्नरेबिलिटी का मतलब है प्रोन टुवर्ड्स, किसी चीज़ के लिए वल्नरेबल होना, दुर्बल होना या उसकी तरफ झुकाव होना। तो ये हमारे थोड़े से डिफ़िकल्ट वर्ड्स थे इसमें जिनको मैंने क्लियर किया है। I hope आपको समझ में आ गया होगा फियर ऑफ मूवमेंट यानी किन्सियोफोबिया। आज इतना ही, फिर मिलते हैं, बाय बाय।